नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेर परिचेत दोस्तों पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहधी महतो पूर्ण जानकारी को ले करके जहां आज का हमारा टॉपिक है हो सकता है कि घुटने बदलवाने की जरूरत ही ना पड़े दस दिन करके तो देख लीजिए आपके घुटनों को नया जीवन देने के लिए जानिये अद्भूत घरेलू उपाए दरसल घुटनों में ग्रीस कहना एक अनपढ़ भाशा का उप्योग है घुटनों में कोई ग्रीस खत्म नहीं होती घुटनों में फ्लेवोनोइड की कमी हो जाती है जिसके कारण घुट घुटने में उठते बैठते अत्यधिक डर्द होता है घुटनों से आवाज भी आती है फिर इसको लोग यह भी कह देते हैं कि घुटनों में गैप बढ़ गया है यह प्रियोग अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको इस प्रियोग के दोरान कुछ चीजों का पालन करना होगा फिर ही अप्रियोग बिल्कुल सही होगा अगर आपका वजन बढ़ गया हो तो उसको कंट्रोल कीजिए दाल दूद चाय कोफी कोल ड्रिंक्स फास्ट फूड तली हुई चीजें बंद करनी होंगी आपको अगर आपका खड़ा रहने का काम है तो दस दिन चुट्टी कर लीजिए पानी कभी भी खड़े होकर नहीं पीना है पहले घुटनों के बल या पालती मार कर बैठ जाना है उसके बाद ही पानी पीना है आपको वह भी घूट घूट गेहूं की रोटी बंद कर दीजिए जो या बाजरे जिसमें गेहूं जो चना मिश्रित भी हो सकता है इसकी रोटी खानी है आपको ये समस्या अधिकतर बुढ़ापे में आती थी मगर अभी ये हमने जो आपको बताया इन कारणों के कारण जिन में वजन बढ़ जाना खड होकर पीना फास्ट फूट अधिक सेवन करना तली हुई चीजों का अधिक सेवन करना मुख्य कारण है तो इससे बचने के लिए हम आपको प्रयोग बता रहे हैं इनको कीजिए आपको रिजल्ट मिल जाएगा सबसे पहला प्रयोग दस दिन के लिए सहजन का विरिक्ष अक मियाज पर पकाएं फिर इसको उतार कर अच्छे से इस पावडर को पानी में ने चोड़कर फिर इसको छान लें किसी कपड़े की मदद से और इसको घूट घूट कर पी लें पालती मार कर ध्यान रखें यहीं प्रयोग आपको दिन में कम से कम 3-5 बार करना है दूसरा प्र थ्राइपे नएड शामिल है बौसोवेलिक एसिद आस्टियो अर्थराइटिस और रूमेटी इस बोसोवेलिक एसिदे आस्टो अर्थराहईटिस और रूमेटी इडare अर्थराहईटिस और पीठ दर्ध के लिए प्रभावी होता है पहले तो इस पेंड की छाल 10 ग्राम दो गलास पानी में गर्म करें और एक चोथाई यानि कि एक बटा चार रहने पर इसको पी लें ऐसा दिन में 3-5 बार करना है अगर इस्थिती ज़्यादा कठेन है तो इस काड़े में एक ग्राम लोबान गोंद जो इसी पेंड की गोंद होती है वो भी डाल दें या इसकी गोंद को दूध में डाल कर भी पी सकते हैं आप ये जो दोनों प्रयोग मैंने बताया इन में से कोई भी प्रयोग आप अपना सकते हैं पहले प्रत्थम वाला प्रयोग करने की कोशिश करें अगर ना हो पाए तो आप दूसरा वाला प्रयोग कर लें इसकी साथ म रात को सोते समय 5 बादाम, 11 मुनक्के, 7 अखरोट, 5 खजूर, इन सभी चीजों को एक साथ पानी में भींगो कर रात्री में रख दें और सुबह नाष्टे से पहले खाएं और साथ में गर्म दूध पिएं इस दूध में लुबान की गूंद एक गराम डाल कर गर्म करें, कुछ दिन तक यह प्रियोग रोजाना करें, ऐसा करने से घुटनों के दर्द में आराम मिलेगा सर्दियों में इसके साथ में ये भी करें आप, नारियल की सुखी गीरी भी घुटनों के दर्द के लिए बहुत अच्छे और शद है, रोजाना 30 ग्राम सुखा नारियल खाएं, घुटनों पर दिन में दो बार नारियल के तेल की मालिश गुलाई से करें, इससे घुटनों के दर्द में अद्भुत लाव होता है, अलसी एक से तीन चमच चबा चबा कर खाएं, अगर गर्मी हो तो अलसी को दही के साथ चबा चबा कर खाएं, घुटनों के लिए मसाज, एक छोटा चमच सोट का पाउडर लिजे और इसमें थोड़ा सर्सों का तेल मिलाईए, इसे अच्छी तरह मिला कर गारा पेष्ट बना लिजे, इसे अपने घुटनों पर मलिए, इसका प्रियोग आप दिन या रात कभी भी कर सकते हैं, कुछ घंटों बाद इसे धोलिजे, या प्रियोग करने से आपको घुटनों के दर्द में बहुत जल्दी हराम मिलेगा, और इक नहट खत्म हो गई है, उसमें दस दिन में ही आराम दिखेगा, अगर आराम दिखे तो इस प्रियोग को जब तक पून आराम न मिले, तब तक आप दोहरा सकते हैं, ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए घुटनों के दर्द से छुटकारा पाने के लिए, अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे, एक और जानकारी को ले करके, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों